नमस्कार दोस्तों मैं स्ट लॉजर सचे नापका स्वाज़ात रॉपरिजंदन करता हूं गरेश जी प्रथम पूजनी है गरेश जी के विशह में कुछ जाज़गारी आपको देने वाला हूं गरेश उस्तव बनाया जा रहा है गरेश जी प्रथम पूजनी है गरेश जी की पूजा सबसे पहले होती है आज मैं आपको बताऊंगा भारत के अंदर कौन-कौन से गरेश जी के अच्छे बड़े मंदिर अच्छे तो सभी हैं मतलब बड़े मंदिर में जिनका नाम आता है जहां पर लोग लाइन लगा कर दर्शन के लिए जाते हैं गडेश जी की महिमा जहां पर लोगों पर बरस्ती है उनका आशिरवाद बरस्ता है और लोगों के बिगड़े काम बन जाते हैं हजारों साल पुराने जो ये जो मंदिर हैं, आईए उन मंदिरों के बारे में कुछ आपको जानकारी देते हैं, अगर हो सका, तो मैं उनकी कुछ पिक्चर्स भी आपको दिखाऊंगा, तो सबसे पहले बात करते हैं, मधुर महागणपती मंदिर केरल की, मधुर महागणपती इस मंदिर से जुड़ी हुई खास बात यह है कि पुराने समय में ये बंदिर शिव जी का था, भगवान भोले नाद का था, लेकि बाद में यहाँ पर गरेज जी की पूझा होने लगी और कहते हैं कि जब शिव जी का ये मंदिर था, तब यहाँ पर एक कोई पंडित, कोई स आदिव संतिया पंडित रहता था और उसका बेटा भी उनी के साथ रहता था एक दिन जो पंडित का बेटा था वो मंदिर की दिवार पर गणेश जी का चित्र बना रहा था ऐसी पेंटिंग बना रहे थे तो कुछ समय बाद धीरे-धीरे वो चित्र जो है वो उभरने लगा यानि कि एक शेप लेने लगा वो जिस भी चीज से बना रहे थे तो उभरने लगा तो दिवार पर चमतकारी रूप से एक गणेश जी की जो फोटो जो बच्चा बना रहा था वो उभर कर सामने आ गई यानि मूर्ती के रूप में आ गई और जो उभरी हुई प्रतिमा थी या जो भी पत्थर की थी इसकी वज़े से गणेश जी का मुख्य मंदिर कहलाने लग गया कि यहाँ पर इस तरीके से गणेश जी की पूजा होने लग गई और दूसरा जो विश्व परसिद मंदिर है वो है जैन का चिंता मन गणेश जी तो मद्य परदेश की जो है एक धर कर्म से जोड़ी होई नगरी है भगवार म्हुले नाथ की नगरी है महाकाल की नगरी है कहते हैं नवी दश्वी शदाब्धी में गणेश मंदिर यहां पर इस्तित हुआ था और उजैन जो बात में जो बारा जोतिर लिंग है उसमें से एक महाकालेशवर भी वहाँ है तो ऐसा कहा जाता है कि गरेज जी का सरूफ है वो श्रीराम, लश्मन और सीता ने इस्तापित किया था और यहां पर एक बावरी भी है जिसे लश्मन बावरी भी कहा जाता है। आप यहां पर भी याकर दर्शन करें। और तीसरा जो मंदिर है जो बहुत इविश्व प्रसिद्ध है वो है मुंबई का महराष्ट में सिद्धी विनायक मंदर तो मुंबई का सिद्धी विनायक मंदिर भी आप सभी लोग जानते होंगे इस मंदिर की जो स्थापना है करीब लगबग 1801 पे हुई थी और देखा ज पर सिद्धी विनायक जी को विराजित किया गया है, मंदिर के उपर सोने का कलश वगेरा लगा हुआ है, और अंदर भी काफी सोना, चांदी, हीरे, जवरात लगे हुए हैं, यह मंदिर काफी बड़ा है, और सिद्धी मिनायक की मूर्ती काले पत्तर से बनी हुई है, ऐसा बत मंदिर है, जैपुर का मोती डूगरी मंदिर, राजस्थान में जो जैपुर है, उसको पिंक सिटी कहा जाता है, वहां पर सब आपको पिंक पिंक देखने को मिलेगा, तो गनेश जी का यह मंदिर विश्व परसिद है, और जिसे मोती डूगरी गनेश मंदिर के भी कहा जात गई थी और 1761 से भी पहले इस मूर्थी को इतिहात है यानि और भी पुरानी हो सकती यानि बहुत पुरानी मूर्थी है जिसकी पूजा की जाती है इसके बाद अगर हम बात करें था अगला मंदिर आता है पुणे का दंगडू गनेश मंदिर महराश्ट के पुणे में स्थित है और इस मंदिर को भी कहते हैं अठारा शतापदी में बनाया गया था मानुता है कि इस समय प्लेग जो एक प्लेग आपने बिमारी सुनी होगी इस महामारी से यहां के एक वैपारी दंगडू सेट हलवाई के बेटे की का स्वरवास हो गया था तो कुछ समय बाद दंगडू सेट और उसकी पतनी को गुरू माधव नात ने गनेश बनाने की सला दी ताकि उनका मन शांत रह सके वो अपने पुत्र वियोग से बाहर निकल सके बाद में ये मंदिर जो है दगडू सेट के नाम से परसिद्ध हो गया तो उन्होंने जो मूर्ती बने उसी की पूजा इस मंदिर को पाने के देवता भी कहा जाता है तिरुपती बाला जी से भी इस मंदिर की करीब दूरी पैंसाट सत्तर किलो मीटर की लगवग है तिरुपती आधिवाले अधिकतर लोग कनी पंक मन मंदिर जरूर पहुंसते हैं मंदिर का निर्मार 11 शताबदी में चोल राजा कुलो ठुन्या चोल परसम ने कराया था 1336 में और विजे नगर के राजा ने इस मंदिर की इमारत में सुधार कराया था ऐसा कहा जाता है कि यहां पर जो गनेश जी की मूर्ती है वो आकार में दिन पर दिन बड़ी होती जा रही है हर साल ये मूर्ती अपनी और बड़ी हो जाती है फिर अगला मंदिर आता है रन थंबौर का तिनेत्र गनेश मंदिर राजस्थान के सवाई माधोपुर के पास रन रिद्धी सिद्धी भी रहती है और इस मंदिर को दस्वी शताबदी में बनवाया गया था रन थंबौर गरेश जी के मंदिर में सबसे विशेश बात ये है कि आज भी यहां पर रोज सैकड़ो भखतों की चिठिया आती है भखर अपती मनो कामना है चिठ्थी पत्र लिख कर कोरियर करते हैं दाग की दौरा भेजते हैं चिठ्थिया कार्ट गरेश जी के मंदिर रन थंबौर जिला समाई मादवपूर राजिस्थान के नाम पर लिखा जाता है जो एड्रस लिखा जाता है और मंदिर तक चिठिया पहुँच जाती है और पिर जो लिखते हैं भक तो उसकी भागवान उनकी इच्छा पूरी करते हैं। तो पंडुचेरी का मना कुला विजिया नगर मंदिर। तो दच्छिर भारत की पंडुचेरी में मना कुला विजिया नगर मंदिर है। तमिल में मनल का मतलब होता है बालू रेथ यानि कि जो इससे हम लोग घर बनाते हैं और कुलन का मतलब होता है सरोवर तो पुराने समय में गनेश जी की प्रित्मा के आज पास बहुत सारी बालू यानि जो रेथ होती है जो रखी जाती थी इस वज़े से मना कुला बिनाय गणेज जी मंदिर की नाम पढ़ा और चित्रों से बुनाे हैं बताइगें हुएं गणेज जी के 16 स्वरूब है मन्दिर का मुक्च समुनदर की और है इस पर अगला मंदिर आता है गनेश जी का इंदौर का खजराना गनेश मंदिर, मद्ध परेश के इंदौर में खजराना गनेश मंदिर है, तीन फिट उची गनेश जी की परतिमास थापित है, गनेश जी के साथ में रिद्धी सिद्धी भी है, शुरू में ये मंदिर छोटा था, 1735 में होलकर भारानी अह पूजा का इस्थान भी रहा है गंग टोग में गनेश जी का मंदिर है सिक्किम के गंग टोग में शहर में गनेश जी का मंदिर है गनेश टोग मंदिर यह मंदिर 1923 में बनाया गया था लगवग उस समय भारत में विदेश मंत्राले के अधिकारी अप्पा भीपंत ने इने ब बहुत सारे फेमस मंदिर हैं जिनके में आप कई भक्तों ने दर्शन किये होंगे और वहाँ पर आपकी मनोकामलाय पूर्ण हुई होगी तो गणेशी के मंदिरों के संदर्म में यह एक जादकारी थी वाकि हम और भी आपको बताएंगे जो और भी मंदिर है अरे भगवान के किस शहर में कौन सा मंदिर बहुत अच्छा है यह जानकारी देंगे कुछ साउथ के जो शब्द है मंदिरों का नाम लेने में अगर मुझसे तुटी हुई हो तो ईश्वर से और आप से चमा चाहेंगे कई बार कुछ शब्दों का प्रोड़ा अनुशेशन सही से नहीं हो पता है तो उसके लिए इश्वर से चमा प्रात्ना तो आप लोग शद्धा और उश्वास से मंदिरों में जाईए गणेश भगवान आपकी सभी मनों का आमना एकोन करेंगे यह बहुत क्या कहते हैं ऐसे मंदिर है जहां पर गणेश जी शाप्षात रूप में आपका आश शूस होगा कि आप जो प्रात्ना लेकर जो अर्जी लेकर गडेश जी के समक्ष गये हैं कहीं ना कहीं गडेश जी उसको चल्द पूरा करेंगे तो उमीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पर संद आया होगा है इस वीडियो को बनाने के लिए कई सारे इंटरनेट से हमने किने कई जानकारियं ली कुछ किताबों से जादकारियं ली तो इन सब चीजों के सौजने से फिदियो को तैयार किया जो पिक्चर्ड वए अरह जत्ति हम को दिखा पाए इंटेर्ट से लिए गई हैं और आगे से हम बहुत कुछ आप को दिखाने वाले हैं अपने चैनल पर अलग अलग जगों पर जाएंगे वहां के मंदिरों के दर्शित कराएंगे ताकि घर बैठे आप हमारे चैनल के बाते हम से सारे लगभग तीर त्यात्रा कर सके मंदिरों के दर्शित कर सके और आप पुन्य पराप्त कर सके हैं आपका बाक्स पे लिखिए दिए गए नमबर पर वाटसेप करिए बताइए हम से जुड़िए ताकि हम और आप मिलकर सभी को एक अच्छा ग्यान दे सकें नमस्कार